हलो एवरिबन, कैसे हो आप सब, I hope आप सब अच्छे होंगे आज हम आपके सामने लेकर आए हैं जीके के कोश्चन जो पक्षियों से रिलेटिव है आपको इन्हें ध्यान से सुनना है और इन्हें याद करना है, देखना है आज हम आपको इनके बारे में बताएंगे, यह हमने कोश्चन लिखे है और आपको वीडियो हमारी लाज तक देखनी है और समझनी है सभी को लाज तक वीडियो देखनी है और अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और like comment करना है ठीक है अब हम start करते हैं देखिए यहां हमने कुछ पक्षियों के चित्र बनाये हैं और यह हमने question लिखे हैं अब हम question पर आते हैं आपको ध्यान से देखना है और इन्हें याद करना है कौन सा सबसे छोटा ने उड़ने वाला पक्षी है जो की चूजे से बड़ा नहीं है ठीक है ऐसा कौन सा सबसे छोटा पक्षी है जो उड़ता नहीं है और यह चूजे से भी बड़ा नहीं होता है तो answer है कीवी कीवी ऐसा पक्षी है जो चूजे से छोटा होता है और ये उड़ता नहीं है देखिए हमने इसका ये चित्र बनाया है ये चित्र बनाया है हमने अब हम question 2 पर आते हैं कौन से पक्षी को उस घर में भागे लाने वाला माना जाता है जिस घर पर वह खोसला बनाता है तो वर्ड जारीगर ऐसा पक्षी है जो घर में भागे लाने वाला पक्षी माना जाता है और वह जिस घर पर खोसला बनाता है ठीक है ये वर्ड जारीगर पक्षी है हमने इसका भी चित्र बनाया है यहां पर सबके चित्र बनाए है थर्ड कोशन पर आते हैं कौन सा उन्ने वाला पक्षी कभी मौरिशस के दीप पर रहता था ऐसा कौन सा पक्षी था जो मौरिशस के दीप पर रहता था तो डोडो ऐसा पक्षी है जो मौरिशस के दीप पर रहता था इसका चित्र हमने ये बन है दिहां से देखते रहना है सभी को 4th question पर आते हैं कौन सा सिकारी पक्षी अमेजन बांध पर बंदरों तथा स्लाथों को पकड़ता है तो हिस्त्र गरुण यह ऐसा पक्षी है जो अमेजन बांध पर बंदरों तथा इस लाथों को पकड़ता है ठीक है जित्र हमारा है अब कोशन 5 पर आते हैं कौन सा आस्ट्रेलियन पक्षी प्रसिध पालतु पक्षी है तो लेमर गियर आस्ट्रेलियन पक्षी प्रसिध पालतु पक्षी है ठीक है अब हम आते हैं कोशन 6 पर कौन सा पक्षी दाडी वाले गिद के रूप में जाना जाता है तो सारस है देखा होगा आपने देखिए ये हमने चित्र बनाया है सारस ऐसा पक्षी है जो दाडी ओस आपक्षी on Aber gotta कोशिन 7 पर आते हैं कौन सा पक्षी सभी समुदरी पक्षियों से बड़ा होता है तो answer है Elevritas Elevritas एक ऐसा पक्षी है जो सभी समुंद्र समुंद्री पक्षियों से बड़ा होता है ठीक है ये हमने चित्र बनाया है अब question 8 पर आते हैं कौन सा पक्षी फुटवाल जितने बड़े अकार के अंडे देता है तो answer है शुत्र मुल्क ठीक है ये है शुत्र मुल्क पक्षी जो होता है फुटवाल जितने बड़े अकार के अंडे देता है ये हमने इसकी पिक्चर्स बनाई है ऐसे ही हमारा ये question है कौन सा पक्षी अपने पंखों को एक सेकिन में नभेवार फड़काता है तो ऐसा पक्षी जो है वो हमिंग वर्ड है जो एक सेकिन में अपने पंखों को नभेवार फड़काता है इसका शित्र भी हमने बनाया है ये है सभी को धियान से देखना है सभी question आंसर को याद करना है question 10 पर आते है दुनिया का सबसे बड़ा तैरने वाला पक्षी कौन सा है तो आंसर है emperor पैग्विन ये दुनिया का सबसे बड़ा तैरने वाला पक्षी है ठीक है ये हमने चित्र बनाया है ये हमारे complete हो गए हमने कुछ ही बनाये थे ये हमने चित्र बनाया और ये हमने question लिखे थे जिसके आंसर हमने आपको बताए है इसमें भी है आई होप आपको समझ में आ गया होगा और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो like कमेंट करना है और इस वीडियो को ज़्यादर से ज़्यादर शेयर करना है तक्यू